हेलो एवरीवन, जून स्टार्ट हो गया है और 25 वालों के लिए राइट टाइम है कि अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। मैं हमेशा Self Study Plan हर उन बच्चों को जो कि सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनको देता हूं। तो June Month में आपको क्या पढ़ना है वो बताऊंगा। तो अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो कुछ चीजों को आप नोट डाउन कर लीजिए। आप बिल्कुल एक तो जीरो से स्टार्ट करिए पढ़ाई, बट सेल्फ स्टडी के साथ एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होता है सेल्फ डिसिप्लिन। सेल्फ डिसिप्लिन के साथ अपने असेसमेंट करते हुए आप पढ़ाई करेंगे तो आपको उसके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो मैं हमेशा एवरी मंथ प्लान देता हूं। तो June Month में सबसे पहला काम, अगर आपका मैथ्स बहुत वीक है तो आप एट, नाइन्थ और टेंथ की मैथ्स की बुक लीजिए। एट की ना भी लें तो चलेगा, नाइन्थ और टेंथ की बुक, और उसमें क्या पढ़ना है, अर्थमेटिक, कोऑर्डिनेट, ट्रिग्नोमेट्री का बेसिक पूरा करिए। वन वीक में पहले आप नाइन्थ और टेंथ के पोर्शन को पढ़िए। याद रखिए नाइन्थ टेंथ की बुक जब आप नाइन्थ टेंथ में थे जब जरूर एक साल लगा होगा, बट अब नहीं लगेगा। तो वन वीक के अंदर आप easily one two, five to ten days में आप नाइन्थ और टेंथ की मैथ्स को कवर करिए। एंड then start eleventh class का पहला टॉपिक अलजेब्रा स्टार्ट करिए। यानी आपको इस मंथ अलजेब्रा पढ़ना है और अलजेब्रा में भी स्टार्टिंग टॉपिक रखिएगा लॉगरिथमिक, लॉग, लॉग के बाद बेसिक कैलकुलेशन, बेसिक कैलकुलेशन के बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन और प्रोग्रेशन। यानी इस मंथ आप लोगों को इन चैप्टर को अच्छे से करना। अब एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि जो हम पढ़ रहे हैं हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी डायरेक्शन सही है कि नहीं। दूसरी बात, अगर आप निमसेट 25 टारगेट कर रहे हैं तो क्या आपके पास निमसेट की सारी इंफॉर्मेशन है कि नहीं। तो Impetus Gurukul किस तरह से आपको सपोर्ट करेगा वो बताता हूं। नंबर वन, Impetus Gurukul में एक Self Assessment Test Series है जिसकी प्राइस ही नहीं है, वो केवल उसकी प्राइस उसकी डेटा की है जो कि नॉमिनल है, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। हर साल बच्चे ज्वाइन करते हैं। उसमें आपको निमसेट के लेटेस्ट पेपर मिलेंगे, लाइक 24 का भी मिलेगा, अभी आ जाएगा जब 23, 22, 19, 20, 18 सबके पेपर्स हैं। इवन सीयूटी का पेपर है, सीईटी महाराष्ट्र का है। सबसे पहले बिफोर स्टार्टिंग प्रिपरेशन आप 23 का या 22 का एक पेपर दीजिए, ऑनलाइन ही दीजिए, दोनों दीजिए। अब आप बोलेंगे सर पढ़ा तो नहीं है, फिर कोई बात नहीं, बिना पढ़े ही देना है तो आप 23 और 22 का पेपर दीजिए, दोनों के नेचर में बहुत अंतर है। तो आप 23 का पेपर दीजिए, 22 का, उसमें देखिए क्या स्कोर आ रहा है, वो स्कोर भी कैलकुलेट कर देगा। तो ये सेल्फ असेसमेंट जो टेस्ट सीरीज है ये केवल 25 के लिए, इसलिए इसकी फी भी मैंने 25 रुपीज ही रखी, केवल 25 रुपीज, क्योंकि वो मिनिमम उनका एक डेटा हैंडलिंग चार्ज होता है वो है, यानी ये फ्री ऑफ कॉस्ट ही हुआ एक तरह से, क्योंकि आपको इसके लिए 25 रुपीज दे के आपको निमसेट के प्रीवियस ईयर के सारे पेपर मिल जाएंगे, सीयूटी के मिल जाएंगे, सीईटी महाराष्ट्र के मिल जाएंगे, और इससे आपका एक असेसमेंट होगा। तो आपने जैसे ही टेस्ट दिया तो आपको सबसे पहले तो ये पता चलेगा कि मेरी स्टैंडिंग कहाँ है, मुझे क्या नहीं आता और क्या आता है, पहले ये करना है। अगर कहीं आपको इसमें लगता है कि कहीं प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो आप इम्पीटस की टीम को मुझे मैसेज करिए, मैं आपको डेफिनेटली उसमें हेल्प करूंगा। नंबर वन, तो आपके इस स्कोर से आप ये असेस कर पाओगे कि मुझे क्या आता है और क्या नहीं आता, क्योंकि आपको मैथ्स भी करनी है, रीजनिंग भी करनी है, कंप्यूटर भी करना है। पहले ऐसा होता था कि टू आवर्स का पेपर होता था, बच्चा मैथ्स अकेला करके भी रैंक लाता था, आप क्योंकि सेक्शन टेस्ट है तो हम अपने आप को नए तरीके से तैयार करें। तो आप दो ये टेस्ट दीजिएगा, टू टेस्ट देके अपने आप को असेस करिए, और जैसे ही 24 का पेपर आएगा वो जुड़ जाएगा इसमें, तो आप 24 का पेपर भी देंगे। कई बच्चों ने पूछा भी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले बोले कि हम प्रैक्टिस के लिए 24 का पेपर दे सकते हैं कि नहीं, आपको दे तो नहीं सकते, पर आप इम्पीटस के इस सेल्फ असेसमेंट टेस्ट के थ्रू दे सकते हैं। फिर टेस्टिंग के स्कोर को बहुत डिटेल में एनालाइज करिए। मैंने फिर बोला कहीं जरूरत लगे तो मेरी हेल्प लीजिए, इम्पीटस की टीम का हेल्प लीजिए, और नहीं तो आप खुद भी ग्रेजुएट बच्चों समझ जाओगे कि कहां पे मैं किन किन टॉपिक में वीक हूं, किन किन एरिया में। और अगर आपका इलेवन ट्वेल्थ मैथ्स नहीं है तो हो सकता है आपका मैथ्स का स्कोर अच्छा नहीं हो, या आप लॉजिकल तरीके से नहीं सोचते तो हो सकता है एलआर का सेक्शन अच्छा नहीं हो, ये पॉसिबिलिटी है। तो इसके बाद फिर आपको नाइन टेंथ की बुक से क्या पढ़ना है वो पता रहेगा, इलेवेंथ की बुक से। पर जो चार टॉपिक बोले हैं इनको पढ़ना चालू करिए। हर मंथ के स्टार्टिंग में मैं आपको Self Study Plan दूंगा। अब क्वेश्चन आता है कि सर जो हमने पढ़ाई की उसमें भी हम कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, कैसे पता चलेगा? तो मैं ये बोलूंगा कि अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो एटलीस्ट impetus gurukul की टेस्ट सीरीज से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि ये जो टेस्ट सीरीज है ये यूनिक टेस्ट सीरीज है। इस तरह की टेस्ट सीरीज कहीं नहीं मिलती, क्योंकि आपको इसमें प्रिंटेड सॉल्यूशन नहीं, लाइव पेपर के सॉल्यूशन मिलते। पहला तो आपको वीक का एक प्लान दिया जाएगा, जैसे हम लोग फिफ्थ जून को एक बैच स्टार्ट कर रहे हैं, उस बैच के हिसाब से ही आप पढ़ोगे। तो निमसेट 25 का जो पहला बैच है, आरंभ बैच, वो 20 पहले पीछे हो चुके हैं, पर इस सेशन का पहला बैच है वो फिफ्थ जून से, जिसका नाम है आरंभ बैच। आपको उसको फॉलो करना है, एक तरह से ये सोच लीजिए। तो वीक में क्या पढ़ना है, हर वीक मंडे को आपको पेपर एनालिसिस के साथ बताया जाएगा कि इस वीक क्या पढ़ना है और उसका नेक्स्ट वीक में टेस्ट होगा और उस टेस्ट पेपर का लाइव एनालिसिस होगा। तो आपको क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच डेवलप होगी। जैसे अभी मैं देखता हूं जो बच्चे 24 में लास्ट में जुड़े वो टॉपिक ही कवर नहीं कर पाए या क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच अच्छी नहीं, जिन्होंने सेल्फ स्टडी की बहुत अच्छी की, पर उन्हें यह पता ही नहीं था कि पेपर में क्वेश्चन को इस ढंग से भी कर सकते हैं। वो पूरे पूरे मेथड से करते थे एक एक दो दो पेज में। तो जब उन्होंने पेपर एनालिसिस के तरीके देखे तो उनको समझ में आया कि अरे इतना सिंपल भी हो सकता, मेंटली भी कर सकते हैं, सिंगल स्टेप में भी कर सकते हैं। तो ये आपको टेस्ट सीरीज हेल्प करेगी, ये मेरा पर्सनल सजेशन है। और अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन 4 टू 6 आवर नहीं पढ़ रहे हैं तो मैं कहूंगा टाइम वेस्ट मत करिए, रेगुलर कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि फिफ्थ जून को जो बैच है वो या एटीन जून को इसके बाद होगा भी, होंगे रेगुलर। आप खुद डिसाइड करिए, मैं कह रहा हूं इसलिए नहीं, अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन के साथ पढ़ रहे हैं तो ओके, नहीं तो आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप सबको बोलूंगा, लास्ट फाइनली कंक्लूड करूंगा कि आप सेल्फ असेसमेंट टेस्ट सीरीज से जुड़िए। निमसेट 25 की जो test series, self assessment test series है, उसकी फी ओनली 25 रुपीज है।
जो कि कोई नहीं के बराबर हुई, और उस टेस्ट सीरीज के थ्रू आप 23, 22 के पेपर दीजिए, उसका अच्छे से एनालिसिस करिए, उसके अकॉर्डिंग नाइन्थ टेंथ के अर्थमेटिक, ट्रिग्नोमेट्री, कोऑर्डिनेट पे आप काम करिए, फिर 11th का आप लॉग, क्वाड्रेटिक इक्वेशन और प्रोग्रेशन पे काम करिए। फिर जुलाई में क्या पढ़ना है मैं जुलाई में आपको फिर बताऊंगा। Thank you and all the best.